नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए सैंतालीस वर्ष के पुरुष के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है, वर्तमान समय में यह जॉब कर रहे हैं, आगे व्यापार के लिए जानना चाहते हैं कि किस चीज़ का व्यापार करना उचित रहेगा और कब करना उचित रहेगा। पहला क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन, हथेली पर क्या अच्छी खराब अवस्था बनी है उसको बहुत बारीकी से देख के बता दीजिए। तीसरा क्वेश्चन, पारिवारिक सुख मिलेगा कि नहीं। चौथा क्वेश्चन, आगे पॉलिटिक्स में क्या योग दिख रहे हैं। पांचवा क्वेश्चन, जिंदगी का पूर्णता विश्लेषण, पारिवारिक सुख सुविधाएं, इनको लेकर जो प्रश्न है बेसिक प्रश्न है। तो आप निश्चिंत रहिए, आपके सारे ही प्रश्नों पर हम चलेंगे, चीज़ों को स्पष्ट रूप से दिखाने का प्रयास करेंगे। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, देखे सीखे समझे कि कुछ ऐसी पॉजिटिविटी इनके हाथ पर मौजूद है जिसमें जातक की ज़िंदगी एकदम से बदल जाती है और उसके बाद लाइफ में कोई प्रॉब्लम नहीं रहती। ऐसी अवस्था अगर हथेली पर हो तो आपकी ज़िंदगी एकदम से बदल जाएगी और उसके बाद ज़िंदगी पर विशेष तकलीफ रहेगा ही नहीं। ऐसी कौन सी बात थी, ऐसी कौन सी अवस्थाएं थी, चीज़ों को हम दिखाएंगे। तो एक क्लियर पिक और मैं आपको दिखाना चाहूँगा। अगर हम पॉजिटिव चीज़ की बात कर लें तो उसी में वो योग आता है, थोड़ा पेशेंस रखो, उसे योग को भी हम आपको ज़रूर दिखाएंगे। तो पॉजिटिव सेंस के रूप में एक अच्छी भाग्य रेखा, बहुत ज़्यादा सक्रिय नहीं लेकिन बढ़िया भाग्य रेखा, जो भाग्य रेखा में यहाँ पर से दिख रही है कंप्लीट भाग्य रेखा, ये देखो। और आगे भी भाग्य रेखा आपका ये ब्रांच है, ये पॉजिटिविटी है, ये ब्रांच के साथ ऐसे चल रहा है, ये देखो। फिर आगे भी ये भाग्य रेखा, और ये सारे भाग्य रेखा के ब्रांचेस हैं। पहली पॉजिटिविटी। दूसरी एक सूर्य रेखा बड़ी ज़बरदस्त है। जब भी मैंने इनके सूर्य पर्वत पर देखा तो मुझे एक फिश जैसा लगा, लेकिन जब मैंने गौर से देखा तो ये एक सूर्य रेखा ये वाली थी और एक सूर्य रेखा ये वाली थी। ये फिर से देखो, एक सूर्य रेखा ये थी और एक सूर्य रेखा ये थी। फिर मुझे यहाँ पर से हल्का एक फिश जैसा लगा। अभी थोड़ा इनकम्प्लीट अवस्था में है, पूर्णतः कंप्लीट नहीं है। जब तक ये कंप्लीट नहीं होगा तब तक इसके लिए कोई बहुत ही अच्छी टिप्पणी करना अनुचित है। लेकिन ये कंप्लीट होगा, मेरा पूरा ही कहता है दिल कि ये ज़रूर कंप्लीट होगा और जातक बहुत सफल और बहुत अमीर बनने वाले हैं आने वाले समय में। ये तो हमारा दिल कह रहा है। और जहाँ पर से थोड़ा प्रयास की भी आवश्यकता होती है, ज़िंदगी पर चीज़ों को देख के चलने की आवश्यकता होती है, तो वो तो आपको करना ही पड़ेगा। लेकिन एक अच्छी पॉजिटिविटी डेवलप कर रही है और एक बुद्ध रेखा भी डेवलपिंग स्टेज में है, यहाँ से भी देख लो, थोड़ी इनकम्प्लीट जैसी मुझे दिख रही है, लेकिन बन ज़रूर रही है। जहाँ पर से ये अच्छा ही फल जीवन पर देते हैं, इसमें कहीं कोई संदेह वाली बात नहीं है। फिर यहाँ से भी एक बुद्ध रेखा के ब्रांचेस आपके मंगल की तरफ जाता हुआ प्रतीत हो रहा है। यहाँ से भी एक ब्रांचेस हैं जो आपके चंद्रमा से चल के कुछ एक रेखा चल रही है, जो ये भी बड़ी स्पष्ट है, बड़ी अच्छी रेखाएं होती हैं।
फिर एक ज़बरदस्त सी जीवन रेखा, पॉजिटिविटी एक बहुत बड़ी प्रगति का योग, और एक ज़बरदस्त आपकी मंगल रेखा, ये पॉजिटिविटी है। बृहस्पति भी ठीक ठाक है और इस पर भी कुछ अच्छे इंडिकेशंस अवस्थित हैं, बाद बाकी बुध पर भी खड़ी लाइंस तो है ही। अब क्या समझाना था हमें, मैं कुछ ऐसी अवस्था के विषय में चर्चा करने वाला था जिसकी एवज में जातक की जिंदगी बदल जाती है। वो कौन सी अवस्था थी, वैसी कारगर अवस्था के विषय में इस वीडियो के माध्यम से हम आपको दिखाएंगे। तो मैं बात कर रहा था इस प्रगति के योग के विषय में। ये तकरीबन चालीसवें इकतालीसवें वर्ष का आयु में डेवलप्ड था और ये एक्टिवेटेड था। जब भी इतनी बड़ी प्रगति के योग होना जैसा इस हाथ पर आपको दिख रहा है, तो आप निसंदेह समझिए कि जातक की जिंदगी एकदम बदलती है और बड़े शानदार तरीके से बदलती है, बड़े शानदार तरीके से। तो यहाँ पर से मैंने वेरीफाई किया इसे, मुझे तो स्पष्ट ही था कि हंड्रेड परसेंट बदली ही होगी। तो मैंने इनसे पूछा कि चालीसवें इकतालीसवें साल में कोई मुझे बहुत बड़ी तरक्की आपकी ज़िंदगी पर दिखी थी, तो वो क्या थी? तो इन्होंने मुझे स्पष्ट रूप से कहा जी हाँ, इसके बाद हम एक अच्छे पद पर गए थे और उसके बाद हमारी ज़िंदगी बदली थी। तो एक बहुत ही महत्वपूर्ण सा चेंज और एक बहुत महत्वपूर्ण सा योग जिसके विषय में इस वीडियो से हम चर्चा कर रहे हैं। अगर आपके किसी के हथेली पर है तो निसंदेह खुश हो जाइए, आप ज़िंदगी पर आपकी समय बदलने है ही, बदलना ही है, लेकिन वो बदलने का समय मुझे अब नहीं पता। वो जब तक मैं आपकी progressline नहीं देखूंगा तब तक कैसे बताऊंगा। ये अगर आपको एज निकालने आता है तो जब भी हो, तीस पैंतीस चालीस जब भी हो, उस समय आपकी ज़िंदगी बदलेगी। तो इस पॉजिटिव चीज़ के विषय में हम आपको रूबरू कराएं और इस पॉजिटिव चीज़ के विषय में हमने चर्चा किया। अभी कुछ हम नेगेटिव चीज़ों पर विचार करेंगे। तो ये पॉजिटिव चीज़ थी जिसके एवज में बड़ा दिल प्रसन्न हो गया। अभी नेगेटिव चीज़ क्या है, तो देखिए इनकी जो नेगेटिव है ना, ये सबसे बड़ी नेगेटिव है, ये कुछ राहु रेखा जो समय समय पर बहुत बहुत गजब है, जहां पर से जातक की ज़िंदगी पर ये परस्पर समस्याओं को दर्शाती है हर तीन चार साल के बाद। लेकिन एक खुशखबरी है कि कुछ एक सर्टन एज के बाद ये रेखाएं आपकी हथेली पर से गायब हो गई है, पूरी तरह गायब हो गई है। ये देखो, तो यहाँ पर से एक बहुत बहुत ज़्यादा खुशी की बात है और यहाँ पर से आप बिल्कुल भी चिंतित ना रहे, आश्वस्त हो जाइए कि कहीं कोई समस्या वाली बात नहीं, लेकिन बचपन में प्रॉब्लम्स था तो इसको हम नेगेटिव ही मानेंगे। बाकी कुछ इमोशनल योग था जहाँ पर से व्यक्ति काफ़ी भावुक होते हैं, तो ये दो नेगेटिव चीज़ें थी। थोड़े डिस्ट्रैक्शंस तो रहते हैं, थोड़े फ्लक्चुएशंस भी रहते हैं लाइफ में, ये भी एक नेगेटिव योग की तरफ परिचय करा रही है। तो ये चीज़ आपने समझ लिया कि थोड़ा इंसान कंसंट्रेट नहीं कर पाते हैं, बहुत प्रकार के कार्य को करते हैं और जिसमें बहुत समस्याएं आती हैं ज़िंदगी पर। तो ये कुछ नेगेटिव चीज़ें थी। अभी हम कुछ और भी चीज़ों को देखेंगे, जैसे कि आपके प्रश्न।
तो प्रश्न थे, क्या मुझे पारिवारिक सुख मिलेगा? तो देखिए, जैसे ही आपके चंद्र पर यह सब रेखा है ना, इसका मतलब ये होता है परिवार से बिछड़ाव। और बिछड़ाव की बात मैं नहीं कर रहा हूँ, परमानेंटली बिछड़ाव की बात नहीं कर रहा हूँ, मतलब ऐसे जातकों का ना घर से दूर का वास होता है। अगर इनके फैमिली घर पे नहीं, इसके इनके फैमिली घर पे रहेंगे तो फिर कहाँ से पारिवारिक सुख? तो कहीं ना कहीं बिछड़ाव के योग को तो ये बना ही देगा ना, ये तो नेचुरल है। तो ये थोड़ा सा परिवार से दूर रहते हैं और थोड़ा सा पारिवारिक दृष्टिकोण में पारिवारिक सुख में थोड़ी कमी आती है, वो आपने देखा होगा, लेकिन लास्ट पीरियड में नहीं आएगा। पहला प्रश्न था। दूसरे, पॉलिटिक्स में जाऊँ कि नहीं? तो देखिए, जैसी बृहस्पति मुझे दिख रही है, थोड़ी चपटी सी दिख रही है, अपने ही लोग धोखा देते हैं। और पॉलिटिक्स में जाने के लिए आजकल के समय में पैसे की काफ़ी महत्वता हो गई है, क्योंकि आजकल के जो नेता है ना, ये समाज सेवा कम करते हैं, अपना पेट ज़्यादा बढ़ते हैं। तो देखो, मैं किसी पर व्यक्तिगत रूप से टिप्पणी नहीं कर रहा हूँ, लेकिन सीधी सी बात है, अगर आप इलेक्शन में पैसे खर्च करोगे तो आप ज़रूर पैसे निकालना चाहोगे। आपके जमा पूंजी अगर इलेक्शन में खर्च होंगे तो आप ज़रूर चाहेंगे कि वो जमा पूंजी निकले, तो वो किसके पैसे निकलेंगे? तो वो हो सकता है जनता के निकले। तो बस वही चीज़ है, मैं किसी को गलत नहीं बोल रहा हूँ। और सबसे बड़ी बात यह है कि मैंने ये बात कहा क्यों, इसका सीधा रीज़न था कि आपकी जो हथेली पर भाग्य रेखा है ना, ये बहुत बहुत अच्छी नहीं है। जहाँ पर से आपकी हो सकता है रिटायरमेंट के बाद आपको कुछ पैसा मिले, धन अर्जन हो, लेकिन अगर वो पैसे आप बचा नहीं पाए तो फिर कहाँ के रहेंगे आप। और बृहस्पति भी बहुत अच्छी आपकी नहीं है, जिसके एवज में हम आपको बोल दें कि आप तो एकदम जीत जाओगे, आपकी पॉलिटिक्स में तरक्की ही तरक्की है। तो इसको लेकर तो हम निर्णय आपको किसी भी प्रकार का नहीं देना चाहेंगे और हम पॉलिटिक्स के लिए आपको मना ही करेंगे। समाज सेवा ही करना है तो उसका सौ रास्ता है, कोई ज़रूरी नहीं है कि हम राजनेता या जनप्रतिनिधि बन के ही समाज सेवा करें। इसके सौ रास्ते हैं, सौ तरीके हैं। सेवा ही करना है तो फिर मेवा क्यों देखना, सेवा करिए, सेवा भावना से सेवा करिए, बहुत प्रकार से सेवा होता है। तो ये चीज़ आपने समझ लिया। तीसरा, हम क्वेश्चंस आपके पर चलेंगे, आपके क्वेश्चंस पर कि ये व्यापार करे या नौकरी में कंटिन्यू बने रहे। हालाँकि मैंने फ़ोन पर भी इनको समझाया था कि आप व्यापार में अभी तुरंत इन मत करिए, क्योंकि स्थितियाँ हैं कि आगे चल के आपको ये व्यापार ही कराए। बहुत अच्छी स्थितियाँ, बहुत अच्छी बुद्ध रेखा डेवलप्ड है, आपकी बुद्ध फिंगर भी अच्छी है, समझदारी भी अच्छी है। लेकिन बात यहाँ पर यह है कि जब तक ये रेखा मुझे सेटिस्फाई नहीं करेगी तब तक मैं आपको एक बहुत ही ज़्यादा सेटिस्फैक्टरी उत्तर कैसे दे दूँ बिजनेस के रिगार्डिंग, तो मैं ये नहीं दे पाऊंगा। तो मैं ये आपको सीधा बोलूँगा कि अभी होल्ड करिए, अगर सच में कुछ करना है तो थोड़ा बहुत इन्वेस्ट करिए, इतना करिए कि जो जाए भी तो मलाल ना हो। और जॉब में कंटिन्यू रहिए, क्योंकि कुछ अथॉरिटी पोस्ट के योग से बन रहे हैं, जहां पर से जातक की ज़िंदगी पर अच्छे पद मिलने के पूर्णतः आसार हैं और साथ ही साथ ज़िंदगी स्मूथ जाने के भी पूर्णतः आसार है।
अब चौथे क्वेश्चन थे, शेयर मार्केट में क्या दिख रहा है आपको, शेयर मार्केट में क्या अवस्था है, क्या मैं इन्वेस्ट कर सकता हूँ? आंशिक रूप से योग है, डेवलप्ड है आंशिक रूप से, तो थोड़े बहुत इन्वेस्टमेंट को दर्शा रही है, लेकिन अपने जमा पूंजी को कहीं भी इन्वेस्ट करना उचित नहीं है। करना ही चाहते हैं तो मंगल बहुत प्रबल है, एक साफ सुथरा जमीन में इन्वेस्ट करिए जो कहीं ना कहीं आपको पॉजिटिव चीज़ ही दे के जाएगा, नेगेटिव तो देगा नहीं। तो बस करने का मन है, बहुत पैसे हुए आपके पास तो इसमें इन्वेस्ट कर लो आप, और बाद बाकी शेयर में भी इंटरेस्ट इन्वेस्ट करना है जो, जो इनका व्यक्तिगत इंटरेस्ट है तो कम अमाउंट में करिए, बहुत ज़्यादा खर्च मत करिए। तो ये इनके क्वेश्चंस थे। बाकी एक और क्वेश्चन था कि गुरुजी कभी लाइफ में ऐसा होगा कि मैं अचानक अमीर बन जाऊंगा? देखिए अचानक तो कुछ भी नहीं होता, धीरे धीरे आप अमीर बनिएगा उसको भी अमीर ही कहते हैं, अचानक बनिएगा उसको भी अमीर ही कहते हैं। लेकिन पता नहीं क्यों आपको ऐसा लगता है कि वो अचानक हो गया, लेकिन उस व्यक्ति ने उस अमीर बनने के लिए मेहनत किया होगा, किया होगा। तो ये चीज़ आपने समझ लिया। अभी हम आगे विचार करते हैं कि ऐसा कुछ होगा क्या कि सर्टन आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी, सर्टन आपकी ज़िंदगी पर बहुत मेजर चेंजेस देखने को मिलेंगे। तो मैं आपको एक खुशखबरी देना चाहता हूँ, चांसेस हैं। चांसेस कैसे हैं वो समझिए। आपकी जो बुद्ध रेखा डेवलप कर रही है ना, ये सामान्य नहीं है, बहुत बढ़िया ट्रायंगल के साथ डेवलप करेगी ये। लेकिन बात यहाँ पर यह है कि जब ये बुद्ध रेखा डेवलप करेगी, कब करेगी? जब करेगी तब ना देगी, कब करेगी? तो एक बड़ा महत्वपूर्ण सा प्रश्न है, तो इसको लेकर हम टिप्पणी नहीं कर पाएंगे। समय समय पर, समय समय की बात है, हो सकता है ये डेवलप कर जाए आने वाले कुछ छः मंथ में, हो सकता है डेवलप कर जाए आने वाले पाँच साल में, या हो सकता है कभी डेवलप ही ना करे। तो इस विषय पर तो हम पूर्णतः टिप्पणी नहीं करेंगे क्योंकि ये अनुचित होगा। जो हमारे हाथ में नहीं है उसको लेके झूठ बोलना समझदारी है क्या? और झूठ बोलने से क्या आपको क्या मिलेगा? कुछ नहीं मिलेगा, क्रिटिसिज्म होगा। तो यहाँ पर से हम झूठ नहीं बोलेंगे। हाँ, मैंने कहा कि मैंने वो भी हाथ देखा है, मेरे पास प्रमाण के रूप में है अवस्थित। मैंने वो भी हाथ देखा है जिसमें छः मंथ में डेवलप कर गया है, और मैंने वो भी हाथ देखा है जिसमें दो साल में भी डेवलप नहीं किया है। तो इस विषय पर हम टिप्पणी नहीं करेंगे, इसका कोई आयु नहीं होता, और जो चीज़ आपके हाथ में ना होना उसको बताना भी अनुचित है। तो यहाँ पर से हम बताएंगे भी नहीं क्योंकि ये हमारे हाथ में तो है नहीं, और हम सच्चाई को लेके ही चलेंगे क्योंकि वही आगे चल के कार्य काम में आता है। तो हम झूठ क्यों बोले, ये यहाँ पर से तो नहीं, नहीं पता चल रहा है। लेकिन इतना ज़रूर है कि कहते हैं ना कि कुछ चीज़ें दिख जाती हैं, कुछ विजन्स आपके अंदर आ जाता है, तो वो विजन्स के हिसाब से मैं कह रहा हूँ कि जो अवस्थाएं आपके हाथ पर अवस्थित हैं ये बहुत जल्दी सक्रिय होगा। और जब ये सक्रिय होगा ना तो फिर मुझसे ये प्रश्न नहीं पूछोगे कि गुरुजी मेरी ज़िंदगी कब बदलेगी, आप मुझसे ये प्रश्न पूछोगे कि गुरुजी अब पैसा रखूँ कहाँ। चलिए जी, ये इनके कुछ प्रश्न थे। अभी एक और प्रश्न बच गए थे कि आगे की ज़िंदगी कैसी रहेगी, उस विषय पर हम टिप्पणी करेंगे, कर दीजिए। तो निश्चिंत रहिए, आपके आगे की ज़िंदगी के विषय में हम टिप्पणी अवश्य ही करेंगे, चीज़ों को स्पष्ट रूप से समझाने का प्रयास अवश्य ही करेंगे।
तो सबसे पहले चीज़ बचपन से लेके चलते हैं, फ्लक्चुएशंस तो आपके बचपन से ही रही है, हर साल दो साल में, हर साल दो साल में। प्रॉब्लम्स तो आपने ज़िंदगी पर फेस की ही है, क्योंकि राहु रेखा पूर्ण रूपेण सक्रिय होकर आपके हथेली पर अवस्थित थी। अब एक एक आयु से हम चीज़ों को कवर अप कर देते हैं। जैसे यहाँ पर से एक यवा करती थी, जब भी सपोर्ट की आवश्यकता पड़ेगी नहीं मिलती है बचपन में, बचपन में नहीं मिलती है, बचपन में समस्याएँ रहती हैं, कुछ मानसिक दबाव को लेकर चीज़ें थी। इंडिपेंडेंट तो बहुत जल्दी हो गए, लेकिन 20 वर्ष की आयु से कुछ कमाई के योग भी थे। ये 23 वर्ष से तो डेफिनेट थे, 20 वर्ष से भी इंडिपेंडेंट हो गए थे, क्योंकि माइंड रेखा और जीवन रेखा आपकी अलग हो गई थी। तो बहुत हाथ पैर मारने के बाद जातक 20 वर्ष से कमाई करना शुरू कर देते हैं। लेकिन ये मैंने क्यों कहा हाथ पैर मारने के बाद, क्योंकि आपकी राहु रेखा अवस्थित थी आपके हाथ पर। चौबीसवें में एक तरक्की हुई, फिर पच्चीसवें में एक दिक्कत हो गई, फिर चौबीस में भी एक हल्की दिक्कत थी और पच्चीस में एक तरक्की थी, लेकिन एक छब्बीस में दिक्कत थी, अट्ठाईस में एक दिक्कत थी, फिर तकरीबन तीस में। यहाँ पर कंफ्यूजन ना हो, इसको मैं क्लियर कर दूँ। ये एक दिक्कत आपके तेईस साल में थी और एक चौबीस पच्चीस में एक तरक्की थी, छब्बीस में एक दिक्कत थी, अट्ठाईस में एक दिक्कत थी, बत्तीसवें साल में एक दिक्कत थी, चौंतीसवें में दिक्कत थी, पैंतीसवें में थी। पैंतीस के बाद जिंदगी स्मूथ चली, चालीसवें वर्ष में लाइफ बदल गई आपकी, जिसके बाद से आपकी ज़िंदगी अभी तक मस्त चल रही है। एक पैंतालीसवें में तरक्की थी और ये पैंतालीसवें के बाद एक बड़ा ट्रायंगल, आपके जो प्रश्न थे ना कि गुरुजी आगे कुछ ज़िंदगी पर मिल सकता है क्या, तो डेफिनेटली मिल सकता है। ये ट्रायंगल्स प्रॉपर्टीज़ के लिए ही होता है, ये ट्रायंगल्स आपकी ज़िंदगी पर आकस्मिक धन लाभ के लिए भी होता है। लेकिन एक दिक्कतें मुझे इक्यावनवें वर्ष, ये तिरपनवें वर्ष में तो दिख रही है और यहाँ पर से एक छप्पन वर्ष तक है, ये छप्पन से फिर साठ वर्ष में भी तरक्की के योग बने हैं। साठ के बाद भी ज़िंदगी अच्छी आयु दीर्घायु है। यहाँ तक आपकी जीवन रेखा है, केतु पर्वत पर फिश है, आकस्मिक धन लाभ को बता रहा है। लेकिन एक खुशी की बात है कि हथेली पर राहु रेखा बिल्कुल भी नहीं है, जिसके एवज में जातक की जिंदगी पर विशेष तकलीफ देखने को नहीं मिलता और ऐसे जातक को विशेष चिंता करने की आवश्यकता भी नहीं है, क्योंकि इनकी जिंदगी मस्त मक्खन रहती है, इसमें कहीं कोई संदेह नहीं है। तो ये चीज़ आपने समझ लिया। एक ज़बरदस्ती मंगल रेखा मुझे दिख रही है जो कहीं ना कहीं आपको बचाव तो कर ही रही है, हंड्रेड परसेंट कर रही है, हंड्रेड परसेंट। चलिए ये चीज़ आपने समझ लिया, इनके प्रश्न थे। बाकी अभी इनके हथेली का हम जनरल एनालिसिस करेंगे, चीज़ों का स्पष्ट रूप से क्लियर करेंगे। और 24 वर्ष में ये एक्सीडेंट हुआ था जिससे इनके फिंगर का काफ़ी बुरा हाल है। तो ये 24 वर्ष की आयु में हुआ था, तो राहु रेखा ही थी जो नेगेटिव एक्सपेंस, एक्सीडेंट, चोट, घटना, इन चीज़ों को दर्शाता है। तो अभी इनके हथेली का हम जनरल एनालिसिस करेंगे, चीज़ों का स्पष्ट रूप से क्लियर करेंगे। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, देखे सीखे समझे। रेक्टेंगल पाम में मध्यम एज के बाद सफलता को पाते हैं, काफ़ी जिद्दी किस्म के इंसान होते हैं। सारे प्लैनेट्स में काफ़ी अच्छा स्ट्रेंथ है, जहाँ पर से ये सत्तर परसेंट राजयोग का फल दिखा रही है, जिंदगी बड़ी स्मूथ बीतती है, नो डाउट। गुलाबी हथेली है, धन को अट्रैक्ट करती है, जब भी पैसे की आवश्यकता हो कहीं ना कहीं से आपके पास आ जाता है। एक ज़बरदस्त दिखने वाला थंब, स्ट्रांग इच्छा शक्ति, यवाकृति, जब भी सपोर्ट की आवश्यकता पड़ेगी मिल जाएगी। थोड़े अंदर से कमजोरी के योग थे। बाकी ये डिज़ायर्स के काफ़ी अच्छे योग, व्यक्ति काफ़ी महत्वाकांक्षी होते हैं, ज़िंदगी पर बहुत कुछ करना चाहते हैं। सेकंड फैलेंज बड़ा है, झुकते नहीं है, झुकने वाली पर्सनैलिटी नहीं है, ज़बरदस्त थंब है, ज़बरदस्त व्यक्तित्व का परिचय करा रहा है। जातक काफ़ी स्ट्रिक्ट पर्सनैलिटी के होते हैं और कभी भी ज़िंदगी पर झुकने का नाम नहीं लेते और हमेशा हिम्मत से, काबिलियत से ज़िंदगी पर बहुत मुकाम हासिल करते हैं। ज़बरदस्त थंब है आपका। समझदारी के लूप काफ़ी ज़्यादा अच्छी, जातक बहुत समझदार है, अपनी ज़िंदगी को समझदारी के तहत लेना चाहते हैं। और फिंगर पर कई लाइंस मौजूद है, इसका मतलब होता है कि जातक बहुत समझदार मानसिकता के हैं, बहुत ज़्यादा ही समझदारी है, इसमें कहीं कोई संदेह वाली बात नहीं है। और समझदारी के साथ साथ अच्छे भी हैं आप। दिल में किसी के लिए कोई गलत भावना नहीं, सन फिंगर लंबी है, जातक बहुत हिम्मती होते हैं। सैटर्न फिंगर लंबी है, बहुत ज़्यादा ही मेहनती होते हैं और ये हिम्मत को तो दर्शा ही दर्शा रहा है। और बुध फिंगर लंबी है, कम्युनिकेशन स्किल वाइज बहुत ज़्यादा प्रबल, जातक चीज़ों को समझते ही बहुत अच्छे तरीके से हैं और समझाते भी बहुत ही अच्छे तरीके से हैं। फिंगर काफ़ी लंबी खड़ी, अच्छी क्रिएटिविटी बहुत ज़्यादा ही मुझे दिख रही है, जिसकी एवज में जातक बहुत ज़्यादा समझदार मानसिकता के होते हैं, समझदारी हद से ज़्यादा रहती है। फिर देखें बृहस्पति, यहाँ पर से दबाव था, ये बहुत ताकतवर नहीं थी तो कुछ समस्याओं को दर्शाती है। बाकी ये परोपकार के लाइंस काफ़ी अच्छे हैं। जातक परोपकार कुछ ट्रायंगल्स हैं जो बत्तीस वर्ष में घर और बत्तीस वर्ष के बाद की ज़िंदगी को इंडिकेट कर रहा था। यहाँ पर से आपकी काफ़ी ज़्यादा अच्छी अवस्था है जो progressline के एवज में है, जिसकी एवज में ज़िंदगी पर सफलताएं मिलती हैं, अवश्य ही मिलती है। बृहस्पति अच्छा है, कार्य क्षेत्र को बढ़ा पाएंगे, दार्शनिक सोच के इंसान है, मीडियम मध्यम में है, बहुत ज़्यादा भी प्रबल नहीं है, मध्यम स्तरीय बृहस्पति है। फिर देखिए यहाँ से दबाव है तो व्यक्ति गजब के मेहनती, और आगे आपकी बनी है फिट लाइन, बहुत गजब की भाग्य रेखा बनी है। तो भाग्य का एक से ज़्यादा भाग्य रेखा का होने का मतलब ही है कि जातक की ज़िंदगी पर पूर्ण रूपेण भाग्य का फल आता है, ज़िंदगी काफ़ी अच्छी बीतती है, no doubt. Line of education अच्छी है, जातक बहुत समझदार मानसिकता के हैं, समझदारी से अपनी ज़िंदगी पर आगे बढ़ते हैं। एक से ज़्यादा सूर्य रेखा, एक से ज़्यादा सूर्य रेखा, और सूर्य रेखा बड़ी बन रही है, आधिकारिक रूप से हम आपको ज़रूर देख सकते हैं, आधिकारिक रूप से सम्मान मिलेगा। कोई डिस्ट्रैक्शंस के योग थे जो थोड़े बहुत डिस्ट्रैक्शंस को दर्शा रही थी। यहीं पर से एक फिशनुमा आकृति बन रही है, फिलहाल क्लियर नहीं हुई, अगर ये बनेगी तो बहुत बेनिफिट। और आपकी कुछ मल्टीपल प्रॉपर्टी के योग पैंतालीसवें वर्ष के बाद भी डेवलप्ड है और पहले भी आपके डेवलपिंग स्टेज में थी जो प्रॉपर्टीज़ की रिगार्डिंग सुख को दर्शा रही थी। बत्तीस तैंतीस वर्ष की आयु के बाद सूर्य रेखा बड़ी है तो उच्च स्तरीय वैल्यू मान सम्मान यहाँ से गई है, टैलेंटेड व्यक्ति हैं आप, सन मरकरी अच्छी है, ठीक ठाक है। जहाँ पर से बुद्धि विवेक से कार्य करते हैं, बुद्ध पे खई लाइन से इंसान बहुत तेज मानसिकता के होते हैं। पैतृक संपत्ति का मध्यम स्तरीय साथ और इवन अच्छा ही साथ है, पैतृक संपत्ति ऐसे जातकों को मिलती है। तो ये चीज़ आपने समझ लिया। बाकी यहाँ पर सभी कुछ सूर्य रेखा के ब्रांचेस हैं जो व्यक्ति को उच्च स्तरीय मान सम्मान की तरफ प्रेरित करती हैं और सम्मान जिंदगी पर अवश्य ही मिलता है। ये भी कुछ लाइन्स है जो कि आपके टैलेंटेड होने का परिचय करा रही है। जातक काफ़ी गुणी व्यक्ति है।
फिर देखिए एक ज़बरदस्त हट लाइन हठी दिमाग के हैं, मतलब जो मन में बातें सेट कर जाएं फिर उसके अलावा कुछ सोचते भी नहीं है। फिर एक ज़बरदस्त मस्तिष्क रेखा दिमाग के बहुत तेज है, ट्रायंगल्स हैं, इस पर भी ट्रायंगल्स है जो इसकी नेगेटिव चीज़ों को दूर सी कर रही हैं। सूर्य रेखा तो मैंने दिखा दिया, प्रॉपर्टी का योग तो मैंने दिखा दिया। दोनों मंगल अच्छा है, ओवर एनर्जेटिक है और बिना एनर्जी के ज़िंदगी पर क्या मिलता है। ऐसे जातक बहुत पराक्रमी हैं, बहुत एनर्जेटिक हैं, अपने ज़िंदगी को एनर्जी के तहत जीते हैं और आगे भी कुछ करते हैं, दीर्घायु हैं, स्वास्थ्य अच्छा रहता है, उत्तम स्वास्थ्य के मालिक होते हैं। मंगल अच्छा है, आयु हम ज़्यादा ही देख रहे हैं, बैलेंस बहुत अच्छा है, दिमाग और दिल के काफ़ी तंदुरुस्त व्यक्ति हैं आप। एक ज़बरदस्ती दिखने वाली चंद्रमा और चंद्र पर कुछ यात्रा के योग, परस्पर यात्रा के योग है, घर से दूर की उन्नति है, कुछ विदेशी यात्रा के योग भी हथेली पर बन रहे हैं। चंद्रमा अच्छा है, पैसे के फ्लो बनी रहेगी, धन की दिक्कत नहीं होती। ऐसे जातकों को माइंड रेखा बड़ी है, शार्प दिमाग के व्यक्ति हैं आप और दिमाग आपका ज़िंदगी पर काम करता है। फिर देखिए एक केतु पर्वत पर फिर आकस्मिक धन लाभ को दर्शा रहा है, नो डाउट। यहाँ से एक चंद्र पे कुछ लाइंस बनी है जो कहीं ना कहीं धन लाभ को दर्शा रही है ज़िंदगी पर। ये वाली अवस्था एक ज़बरदस्ती दिखने वाली फेट लाइन, फेट लाइन आगे बढ़ रही है, सैंतालीस के बाद भी ठीक ठाक है, लेकिन आपके पचासवें के बाद ज़्यादा अच्छी है ज़िंदगी के लास्ट तक तो कमाल की है। प्रॉपर्टी का योग तो मैंने समझा ही दिया। बुध रेखा बन रही है फिलहाल, जब तक क्लियर नहीं होगी तब तक इसके रिगार्डिंग बेनिफिट नहीं, क्लियर होगी तो बहुत गजब का बेनिफिट, बहुत गजब का। शुक्र बढ़िया है, पारिवारिक ज़िंदगी अच्छी रहती है। प्रारंभिक समय में कुछ मेंटली स्ट्रेस के योग थे, बाकी मनी मैनेजमेंट बहुत ज़बरदस्त, पैसे तो मैनेज कर लेंगे, पैसे तो आएगा ही आएगा, नो डाउट। कुछ दो तीन लाइंस आपके हथेली पर हैं जहाँ पर से जातक को पूर्ण रूपेण लग्जरी का सुख मिलता है, इसमें कोई संदेह नहीं। शुक्र बढ़िया, ज़िंदगी मस्त है, ये सब बढ़िया शुक्र का कंडीशंस है। पत्नी पक्ष से भी धन लाभ के योग है, ज़बरदस्त आपकी मंगल है। कुछ टेंशन के लाइन थे, व्यक्ति सोचते ज़्यादा है, टेंशन ज़्यादा लेते हैं, बाकी मंगल रेखा स्पष्ट है, जीवन रेखा अच्छी है। आयु दीर्घ आयु, आयु को लेकर विशेष टिप्पणी नहीं, और इस केस में आयु को लेकर टिप्पणी की भी नहीं जाती, लेकिन इस केस में व्यक्ति लंबा बसते हैं। कुछ इरिटेशंस के योग व्यक्ति जल्दी गुस्सैल प्रवृत्ति के हो जाते हैं, तो गुस्सा ज़्यादा ना करे, कोशिश करे ठंडे रहने का। बाकी आपकी ज़िंदगी अच्छी है, पराक्रमी है, ज़िंदगी पर हर तरह की सुख सुविधा आप भोगेंगे। ये था इनके हथेली का पूर्णतः विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया लाइक कर दे, कमेंट कर दे, सब्सक्राइब कर दे। अगर आप प्रश्न में हस्त रेखा दिखा के सही जानकारी पाना चाहते हैं, हमारा whatsapp number डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।